हमिर्पुष जिला के भोरंज उकमंडल की ग्राम पंचाइट धमरोल का एक प्रती निधी मंडल मंगलबार को थाना कलाम है ग्रामिन विकास एवं पंचाइटी राजमंतरी बिरेंदर से मिला पंचाइट प्रती निधी मंडल ने बिरेंदर कवर से कहा कि धमरोल पंचाइट की आबादी लगबग 6,000 है तथा यहां पर 3,890 मत दाता है ऐसे में इतनी बड़ी पंचाइट की दो अलग अलग पंचाइटे बनाई जाएं जनकल्यांड समीती कुल्दीप चंद की अगुआई में ग्राम पंचाइट धमरोल के 20 तरसिय प्रती निधी मंडल ने जोल, कोटा, सरसोहली और दर्गाओं को अलग करके दूसरी पंचाइट बनाने की मांग की मैं इस देश के परधान मंतरी जी का और इस देश की संसरत का बहुत-बहुत अभार बेक करता हूँ परदेश के किसानों की तर्फ से तो ने इतिहासी को फैसले जो है वो किसानों के हित में बिल पात करके जो हम लिये हैं जिससे जो एक लंबे समय से जो एक व किसानों को कम पैसा जो था और जिसके कारण़ को जो है वो अपनी मर्जी से जो है वो इस देश की अंदर कहीं भी जो है वो अपना उत्पाद जो है वो बेच सकता है इसमें उसको किसी तरह का कोई टेक्स नहीं पड़ेगा किसी तरह की कोई आड़क जो है उसको नहीं देनी पड़ेगी यह इस बिल में जो है उसका प्रापधान रखा है और इसके भी आगे बढ़कर के कहा है कि जहां यह पैसा जहां यह अपना प्रड़क्ट बेजेंगे जो इसको खरीदेगा उसको तीन दिन के अंदर जो है किसान को करनी पड़ेगी आज ध्रवागिया से ऐस पूरा विपक्ष स्थ है कॉंग्रस और पूरा विपक्ष जो है वो आज किसानों को गुवरा करने में जो हम लगे उने हैं आज उनको देश हित और किसान का हित जहां दिक करना है उनको सिर्फ इस देश के विचोरियों के साथ आज पूरा विपक्स यहां वो खड़ा है जो एक द्रवाग्या पूर्ण सेती है मानिये परधान मंत्री जी नहीं यह देश को अश्वाशन दिया है कि जो उनको मिलता है वो जारी रहेगा और रभी फसल के उपर जो एम अपना काम करेंगी और किसान चाहे तो एपी एमसी में अपना जो है वो प्रड़क्ट बेचे अगर उसको लगता है कि उसको ज्यादा मुद्लिया जो है वो कहीं और बिढ़ रहा है तो किसान वहां पर उसको बेच सके यह जो वीरोध है यह अनवशिक है हिमाचल परदेश की सरकार हिमाचल परदेश का किसान पूरे तरह से इंटरेंडर बोदी जी और केदर शुक्त सरकार के साथ खड़ा है उना से आपका फ्रेंसला टीवी के लिए जीवन शर्मा की रिपोर्ट